Welcome to Exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, पिछले कल यानी कि 26/12/2020 को एनटीए नेट के द्वारा हिंदी के एग्ज़ाम को कंडक्ट किया गया था, ठीक है ना। तो जैसा आपको नॉलेज होगा, ये दो शिफ्टों में कंडक्ट किया गया था, एक थी सुबह और एक थी शाम को। तो जो हमने पिछली वीडियो डिस्कस की थी वो थी सेकंड शिफ्ट की और ये है फर्स्ट शिफ्ट की, ठीक है। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पर जितने भी प्रश्न मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा ये सभी होंगे स्मृति के आधार पर। प्रश्न आगे पीछे हो सकते हैं, परंतु आप उनकी भावनाओं को समझिए किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं, ये आपके समक्ष रखने का मेरा एक मकसद है, ठीक है। बाकी जब तक रिस्पॉन्स शीट नहीं आती है तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि यही प्रश्न है या कुछ और है। ये जितने भी प्रश्न संकलित किए गए हैं ये स्टूडेंट्स की स्मृति के आधार पर हैं। प्रश्न फिर से आपको बता देता हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, शिवपालगंज किस उपन्यास में वर्णित है? तो विकल्प में जो और भी ऑप्शन थे, पर इस यहाँ पर सही विकल्प आ जाना था राग दरबारी। तो जो राग दरबारी है श्रीलाल शुक्ल जी का उपन्यास, उसमें श्री शिवपालगंज गांव का वर्णन किया गया है। इसके पश्चात अगला प्रश्न पूछा गया था, कविता क्या है चिंतामणि के किस भाग में संकलित है? तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की निबंध है कविता क्या है, इसके बारे में पूछा गया था। तो ये चिंतामणि के भाग एक में संकलित की गई निबंध संग्रह है। अगला प्रश्न पूछा गया था, कौन सा शब्द तद्भव नहीं होगा? तो वहाँ पर चार विकल्प दिए गए थे, इनमें से जो तद्भव नहीं होना था तो ये कवि नहीं होना था, बाकी सभी तद्भव थे। अगला जो प्रश्न पूछा गया था चार, कामता प्रसाद गुरु के अनुसार हिंदी भाषा का क्रम क्या है? तो जो कामता प्रसाद गुरु के अनुसार हिंदी भाषा का क्रम होना था, सबसे पहले शौरसेनी आनी थी, फिर नागर हिंदी, फिर पश्चिमी हिंदी और फिर वर्तमान हिंदी। तो विकल्प में अगर इस प्रकार होता तो ये सही विकल्प हो जाना था आपका। अगला जो प्रश्न पूछा गया था, चंदन वाला रास, इसके रचयिता का नाम पूछा था कि ये किसकी रचना होगी। तो जो चंदन वाला रास है ये आसगु कवि की रचना हो जानी थी। अगर जिसने ये किया होगा बिल्कुल सही विकल्प उसका ये चयनित होगा। अगला प्रश्न था छः, प्रिय प्रवास पर प्रश्न था कि इसके जो कथन के बारे में पूछा गया था कि इसके कथन निम्न में से कौन सा सही होगा, इस प्रकार का था। आपको याद होगा कि जो प्रिय प्रवास है ये हरिऔध जी की रचना है, इसे हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी कहा जाता है और जो इसमें संध्या बेला के बारे में वर्णित किया गया है इत्यादि इत्यादि इसके बारे में कथन होने थे। ये नहीं पता वहाँ पर क्या कथन पूछे गए थे, ये तो मैं आपको ये सिंपल सी इसकी जो विशेषताएं हैं वो आपके समक्ष में रख रहा हूँ।
अगला प्रश्न था, चाणक्य के कथनों का मिलान करना था। इसी प्रकार से पूछा गया था कि जो चाणक्य हैं इनके कथन कौन कौन से हैं, उनका भी मिलान करने के लिए पूछा हुआ था। अगला जो प्रश्न था आठ, अज्ञेय की रचनाओं को क्रम से लगाना था। अगर आपने अज्ञेय जी को पढ़ा था तो जो विकल्प में दिए थी रचनाएं उनको क्रम से लगाना था, कौन सी रचना पहले आनी थी और कौन सी अंत में। इसी प्रकार का प्रश्न था। अगला जो प्रश्न था दस, आर्य भाषा परिवार में कौन सी भाषा नहीं आती है? तो इसी प्रकार का ये प्रश्न पूछा गया था। इसी प्रकार का एक प्रश्न आपकी जो इवनिंग शिफ्ट थी वहाँ पर भी पूछा गया था, निम्न में से कौन सी शामी परिवार में संकलित भाषा नहीं है या भाषा परिवार संकलित नहीं है। इसी प्रकार का ये प्रश्न सेकंड शिफ्ट में भी पूछा था। तो देखिए फर्स्ट शिफ्ट में भी ये प्रश्न पूछा हुआ है। अगला जो प्रश्न था ग्यारह, परिंदे कहानी संग्रह में कितनी कहानियां संकलित हैं? तो यहाँ पर आनी थी सात कहानियां परिंदे कहानी संग्रह में संकलित हैं। जो परिंदे कहानी है ये निर्मल वर्मा की कहानी हो जाएगी। लतिका इसकी प्रमुख कहानी कहानी पात्र है। तो जो इवनिंग का शिफ्ट था वहाँ पर भी पूछा गया था कि जो ह्यूवर्ट और आ, मिस्टर मुखर्जी हैं ये किस कहानी के पात्र हैं, तो ये परिंदे के हो जाने थे। अगला जो प्रश्न पूछा गया था, भारत दुर्दशा का अंतिम दृश्य कौन सा है? तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना था कि जो भारत दुर्दशा है ये भारतेंदु जी की रचना है और इसमें छह दृश्यों का वर्णन किया गया है। सबसे अंत में जो दृश्य आना था भारत की मृत्यु, ये सबसे अंतिम दृश्य हो जाना था, छठा दृश्य। अगला प्रश्न था, परिवर्तन कविता से प्रश्न पूछा गया था। ये प्रश्न भी कथन वाला था, तो आपने देखना था कि परिवर्तन से संबंधित कौन सा कथन सही होगा, उसका चयन करना था। जो परिवर्तन कविता है पंत जी की हो जाती है ये वाली कविता। इसके पश्चात जो इंशा अल्लाह खां हैं, इनके बारे में प्रश्न पूछा गया था कि इंशा अल्लाह खां ने किस भाषा का प्रयोग नहीं किया है। आपको पता होगा जो इंशा अल्लाह खां हैं इनकी जो प्रसिद्ध रचना मानी जाती है रानी केतकी की कहानी, तो वो इनकी प्रसिद्ध रचना है। अगला जो प्रश्न पूछा गया था पंद्रह, निर्गुण कवि नहीं है। तो चार विकल्प दिए गए थे, इनमें से एक ऐसा कवि था जो निर्गुण नहीं होना था, तो वो ईश्वरदास जी होने थे। अगला प्रश्न पूछा गया था, उर्वशी जो दिनकर जी की रचना है उसके संबंध में कुछ कथन दिए गए थे, उनका हमने सही मिलान करना था। इसी प्रकार का अगला प्रश्न था, राम की शक्ति पूजा से भी प्रश्न पूछा हुआ था कथन वाला, तो उसका भी सही कथनों में हमने मिलान करना था। इसी प्रकार जो आगे है प्रश्न मैला आंचल, इसके पात्रों के बारे में पूछा गया था कि जो मैला आंचल के पात्र कौन कौन से होंगे, उनका चयन करना था। इसी प्रकार का अगला प्रश्न था उन्नीस, शेखर एक जीवनी के पात्रों के बारे में पूछा गया था।
तो ये अधूरे प्रश्न हैं, जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने ये पूरे प्रश्न नहीं दिए हैं। अगर आपने पेपर दिया होगा तो आपको पता होगा कि इसके पात्र कौन कौन से होने थे। अगला जो प्रश्न था बीस, प्लेटो और कॉलरिज की रचनाओं के बारे में पूछा गया था। सेकंड शिफ्ट में भी इसी प्रकार का प्रश्न आया था कि निम्न में से कौन सी रचनाएं कॉलरिज की नहीं होंगी। अगला प्रश्न था इक्कीस, मूर्तिया के संबंध में प्रश्न था, अर्थात मूर्तिया के संबंध में कथन दिए गए थे, उनका मिलान करना था। तो सेकंड शिफ्ट में भी मूर्तिया से प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न था तमस उपन्यास से कथन के संबंध में प्रश्न किया गया था। इसी प्रकार जो अगला प्रश्न था तेईस, इसमें पूछा गया था लाला श्रीनिवास दास के उपन्यास कौन कौन से होंगे, इस प्रकार का एक प्रश्न पूछा गया था। आगे था चौबीस, हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचनाओं को क्रम से लगाना था। यहाँ पर रचनाओं का नाम नहीं पता क्या क्या रचना है, पर उन्हें क्रम से लगाना था, ये प्रश्न था। अगला जो प्रश्न था पच्चीस, भिखारी दास की रचनाओं के बारे में पूछा था कि भिखारी दास की कौन कौन सी रचनाएं होंगी। अगला प्रश्न था छब्बीस, झूठा सच उपन्यास के विषय में चर्चा की गई थी। जो झूठा सच उपन्यास है ये आपके विभाजन से संबंधित उपन्यास है, इसमें विभाजन और सांप्रदायिकता आदि के बारे में बताया गया है। अगला जो प्रश्न था सत्ताईस, नई कहानी के प्रवर्तक कौन थे? अज्ञेय जी नई कहानी के प्रवर्तक थे। अगला प्रश्न था अट्ठाईस, ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित कहानी नहीं है। तो इसी प्रकार का ये प्रश्न था, सिंपल सा। अगला जो प्रश्न था उनतीस, पृथ्वीराज रासो में किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो जो पृथ्वीराज रासो है इसमें छपई छंद का प्रयोग किया गया है और ये चंद बरदाई जी की रचना है। तो ये कुछ एक प्रश्न थे जिन्हें मैंने स्टूडेंट से एकत्रित किया है, जिन्हों जिन्होंने मुझे सेंड किया है, मैं उनका धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूँ। तो चलिए, अगर आपको लगता है कि कुछ और प्रश्न भी पूछे गए हैं तो आप अवश्य कमेंट कीजिएगा और अन्य लोगों को भी गाइडेड करिए या उनका मार्गदर्शन करिए क्या ये ये प्रश्न पूछे गए थे। तो ठीक है, यहाँ पर करते हैं वीडियो को समाप्त। धन्यवाद।